आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। वो कौन सा Epidemic है जो हमारे एल्डरलीज, हमारे बुजुर्गों को मार रहा है? हर साल 10 लाख लोग मरते हैं। सुषमा आर एक तिरासी साल की रेसिडेंट जो कि परेल मुंबई की रहने वाली है, तो ये बुजुर्ग हैं। एक्टिव लाइफस्टाइल थी इनकी, मॉर्निंग वॉक से लेकर कुकिंग, वॉचिंग क्रिकेट। 25 अप्रैल को एक आईपीएल मैच देख रही थी, तुरंत ये गिर गई। लगभग सुबह साढ़े बारह बजे, मतलब रात के साढ़े बारह बजे गिर गई। और इनका जो बेटा है वो इनकी आवाज सुन नहीं पाया। क्यों? क्योंकि एसी बहुत तेज था। बाद में पता चला जब सुबह सवा छह बजे इनकी वाइफ ने देखा। आप समझ रहे हो, बेड के नीचे गिरी हुई थी। ये कॉमन इशू है। हजारों भारतीय पैंसठ साल के ऊपर दे एक्सपीरियंस फॉल्स, वो एकदम से गिर जाते हैं और इससे इनकी मौत हो जाती है। अमेरिका में 25% से ज्यादा एडल्ट्स जो हैं वो फॉल एक्सपीरियंस करते हैं। बीना कुलकर्णी 90 साल की ग्रैंड मदर, दादी माँ, अंधेरी मुंबई, इन्होंने अपने हिप को फ्रैक्चर किया 2 साल पहले। फ्रिज को बंद कर रही थी और एकदम से गिर गई। ये चीज है। डायबिटीज, हार्ट डिजीज, डॉक्टर ने यही बोला कि आप 4 महीने तक कंप्लीट बेड रेस्ट करिए, 4 महीने तक, ताकि फ्रैक्चर आपका ठीक हो जाए। बीना जो है चल नहीं पाई और बहुत मुश्किल हुआ इनके साथ। अब 25 अप्रैल 2023, पिछले साल सुषमा आर के साथ ये घटना घटी थी। इनको हॉस्पिटल ले जाया गया, हिप रिप्लेसमेंट, अ, सर्जरी हुई। डॉक्टर अनूप खत्री ऑर्थोपेडिक सर्जन ये बोलते हैं कि उन्होंने बॉल जो हिप में होती है ना, जो सपोर्ट करती है, ठीक है, वो रिप्लेस की है। अब ये आसानी से वॉक कर सकती हैं, हालांकि वॉकर जो है वो जरूरी रहता है। ये हिसाब किताब। और इनके बेटे ने बोला कि अब सब कुछ ठीक है, लेकिन बताया है कि देखिए थंब रूल यही होता है कि ये जो फ्रैक्चर्स होते हैं, स्पेशली जो हमारे बुजुर्गों को होते हैं, इसको ऑपरेट कर दीजिए, क्योंकि अगर आप सीनियर सिटीजन्स को बहुत लंबे समय तक बेड पे रखेंगे तो ये हील नहीं करेगा फ्रैक्चर को। इनफैक्ट मसल स्ट्रेंथ और मोबिलिटी को ये इफेक्ट कर डालेगा। याद रखिए जो हमारे बुजुर्ग हैं उनको बहुत लंबे समय तक बैठाना ठीक नहीं होता, थोड़ा बहुत उनसे काम एक्टिविटी करवाते रहिए, वो चले जाएं, क्योंकि इससे ना काम होता रहता है मसल्स का। ये चीज है। फॉल के बाद अगर बहुत समय तक पेशेंट बेड पे रहता है तो कंडीशन बहुत खराब हो सकती है। ये हिसाब किताब। जुलाई 2022 के रिसर्च पेपर ये बताता है हेल्थ साइंस में कि लगभग 15 लाख से दो नहीं 15 से 20 लाख लोग जो ओल्डर पीपल हैं वो हर साल उनको समझिए कि एक तो वो घायल हो जाते हैं फॉल की वजह से, एकदम से गिर गए, और 10 लाख की मौत हो जाती है, आधे से ज्यादा मर जाते हैं। नहीं पता ना आप कहां पे गिर रहे हो, क्या कंडीशन है आपकी, ये चीज है।
यहाँ पे डॉक्टर प्रमोद भोर बताते हैं कि उन्होंने 102 साल की एक आदमी का ऑपरेशन किया जो बाथरूम में गिर गया और अगेन हिप फ्रैक्चर, और हिप फ्रैक्चर सबसे कॉमन चीज होती है, ये चीज है। हालांकि इस समय हम बहुत इंसिशन नहीं करते हैं, हम बाहर से ही चीजों को बदल देते हैं, लेकिन अब वो चल सकते हैं, ये हिसाब किताब। तो फॉल्स की वजह क्या है भाई? आईसाइट पुअर होने लगती है, सुनाई कम देता है, धीमे धीमे मसल डिटोरिएट होने लगते हैं, है ना। बार बार पेशाब आना जिसकी वजह से आपको टॉयलेट पे जाना पड़ता है, ये एक सबसे बड़ी, this is the most common problem. फिर diabetes, heart disease, thyroid, nerves, feet, इन सब की वजह से दिमाग जो है, जैसे आप भूलने लगते हो, दिमाग सही से काम नहीं करता, कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाता, इसकी वजह से गिर जाते हैं आप। मसल मास जो है वो धीमे धीमे खोलने लगता है, ब्लड प्रेशर गिरने लगता है, फुट प्रॉब्लम्स की वजह से आप चप्पल नहीं पहन सकते, उसकी वजह से, और, और मेडिकेशन, मेडिकेशन की वजह से, क्योंकि भाई देखिए आप धीमे धीमे आपको दवाई पे रहना पड़ता है पैंसठ साल के बाद, तो बेहोश, कंफ्यूजन, सब कुछ। वी जोशी जो कि तिरासी साल की रेसिडेंट है तारदेव मुंबई में, हॉस्पिटलाइज्ड हुई वो, अगेन हिप फ्रैक्चर सर्जरी। अब ये हिप फ्रैक्चर सर्जरी आपको लग रहा होगा आसान, दो लाख रुपए, दो से पांच लाख रुपए, इंश्योरेंस करवाइए, जरूर करवाइए। चौदह लाख का बिल आया कॉम्प्लिकेशंस की वजह से, चौदह लाख। इसीलिए इंश्योरेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरे दिन डेंगू हो गया, डॉक्टर ने बोला कि निमोनिया भी हो सकता है क्योंकि ब्लड ब्लड पैरामीटर्स इतना और लिवर फंक्शन तो और बहुत ज्यादा दिक्कत। लेकिन सर्जरी के बाद रिकवरी बहुत बढ़िया रही है और अब वो आसानी से चल सकती है। Thank you, thanks a lot. Doctor साहब जो है बढ़िया काम करते हैं। तो मोस्ट कॉमन इंजरी जो होती है वो कहीं कलाई में लग गई, स्पाइन फ्रैक्चर और hip fracture is the most common, ठीक है। डॉक्टर गिरीश भालेराव ये बताते हैं कि होता क्या है कि जब मेनोपॉज खत्म होता है औरतों में तो एस्ट्रोजन लेवल्स बहुत तेजी से गिरते हैं, ठीक है। अब आपको बता दूं, ये एस्ट्रोजन जो होता है ना, ये, ये आपके लिए एक प्रेगनेंसी हार्मोन और आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन जो आपकी पूरी बॉडी को एनर्जी देता है वो तो है, साथ ही साथ कैल्शियम बाइंडिंग एलिमेंट आपकी बोन्स को देता है। मतलब ये वो है जब आप कैल्शियम लेते हैं तो ये भेज देता है आपकी हड्डियों में, उनको बाइंड करता है, और जब ईस्ट्रोजन खत्म हो जाता है तो इसीलिए औरतों में हड्डियां कमजोर होने लगती हैं। तो छोटी-छोटी वजह से भी आप गिरने लगते हो। कैटरैक्ट की वजह से ज्यादातर मैक्सिमम टाइम कैटरैक्ट होता है, झिल्ली पड़ने लगती है आंखों में, आपका विजन कमजोर होने लगता है, जिसकी वजह से पेशेंट स्टम्बल होने लगता है, गिर सकता है, राइट। अगर बहुत जरूरी है इस समय केयर, याद रखिएगा जो बच्चे और बूढ़े उनकी केयर एक समान होती है।
मेल्स में प्रोस्टेट की प्रॉब्लम आती है, कई बार आपको बाथरूम जाना होता है क्योंकि भाई प्रोस्टेट बढ़ जाता है, ये चीज है। मेडिकेशन की वजह से आपको बहुत ज्यादा जो है वो इस पर निर्भर होना पड़ता है। और अगेन तो क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो you have to be physically active. आप जो भी आपके यहाँ बुजुर्ग हैं उनको थोड़ा बहुत वॉक पे ले जाइए, वो घूमते रहे, उनको बिल्कुल बेड पे मत बैठाइए, है ना, कुछ ना कुछ वो एंगेज रहे, एक्सरसाइज करिए, स्ट्रेंथन मसल, कीप जॉइंट्स को थोड़ा सा सही रहता है। अब देखिए, अब तो ऐसा हो गया ना कि अगल बगल आप जाइए तो क्लासेस होती हैं एल्डरलीज के लिए, बहुत बढ़िया रहता है वो, उनके हम सफर भी, हम साथी भी मिल जाते हैं, तो और हम सफर कह रहा हूँ, हम साथी भी मिल जाते हैं। अल्कोहल बिल्कुल भी जीरो कर दीजिए, जितना हो सके सोएं ताकि मसल की रिकवरी अच्छी हो सके, ठीक है। माइल्ड एक्टिविटी जैसे स्टेयर्स क्लाइंबिंग, वॉकिंग, ताकि बोन्स जो हैं वो कमजोर ना हो, है ना। और याद रखिएगा कि जो हैंड्स है they should be free to hold on to railings. याद रखिएगा कि कई बार क्या होता है ना कि वो ऐसे ही चढ़ जाते हैं, आप रेलिंग को सपोर्ट बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि फॉल ना हो। फुटवेयर अच्छा हो, योगा को प्रैक्टिस करिए जितना ज्यादा हो सके, असिस्टिव डिवाइस अगर आप दे सके तो बहुत बढ़िया है, उससे बेस्ट कुछ नहीं है। और धीमे धीमे उठे, बहुत जल्दी नहीं, ताकि ठीक ठाक टू थर्ड समझिए कि जो लगभग 66% जो 100 में से 66% जो ओपीडी में पेशेंट्स होते हैं दे आर एल्डरली, और बहुत सारे जो वो सर्जरी करवाते ही नहीं है, उनको डर लगता है, है ना। नी रिप्लेसमेंट सर्जरी होना था, उन्होंने बोला कि ना मेरी कोई रिस्ट में पेन है ही नहीं। बताइए, एक पेशेंट को बोला कि नहीं सर्जरी की वजह से बोला कि कोई पेन नहीं है, और जब तक ये टालती गई तो उनका जो हाथ है ना वो मुड़ गया पूरा, वो यूज ही नहीं कर पा रही थी, रिस्ट फ्रैक्चर जो था। आधे से ज्यादा बता दूं कि जो सीनियर जो हैं, ठीक है, आधे से कम वो बताते हैं कि मुझे हमको वाकई में प्रॉब्लम है। यानी कि अगर 100 लोगों को दिक्कत है तो 50 से कम ही बताएंगे कि ये प्रॉब्लम है, वरना फिर दोस्तों मैं, मेरी मम्मी है तो मेरी मम्मी का भी यही रहता है कि वो बताती नहीं कि कहीं उनको डॉक्टर के पास, हालांकि शी इज वेरी हेल्दी है ना, और अभी तो उनकी जो एज है वो 60 ईयर्स है, बट फिर भी वो डॉक्टर्स के पास ना जाना पड़े, टेस्ट ना करवाना पड़े, तो फोर्स करना पड़ता है, ये चीज है। डॉक्टर भलेराव बताते हैं कि वही है कि जो टू थर्ड्स उनके पेशेंट्स आते हैं वो मैक्सिमम एल्डरली होते हैं, और 4 से 5 सीनियर सिटीजन्स की वो सर्जरीज करते हैं, राइट। ये हिसाब किताब, बहुत सारे केसेस आ रहे हैं और कॉम्प्लिकेशन यही, मतलब यही इम्प्लीकेशन है कि जो एल्डरली फॉल्स है ये एक पब्लिक हेल्थ इशू है, फैमिली कंसर्न नहीं है। और इसमें आपको बता दूं, एक पेपर भी आया था हेल्थ साइंस में, साइकोलॉजिकल, सोशल और इकोनॉमिक इंपैक्ट भी होता है फॉल्स का। जैसे जब आप गिरते हो तो डिप्रेशन हो गया, डर हो गया, फिर कहीं फिर दोबारा ना गिर जाए, सोशल आइसोलेशन हो गया कि कहीं पब्लिक में जा रहे गिर ना जाए, परिवार क्या सोचेगा, और फिर वही हेल्थ केयर कॉस्ट जिसकी वजह से आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ गड़बड़ा सकती है, है ना।
तो समझना पड़ेगा। खुश रहिए, खुश रखिए जितना ज्यादा हो सके। आज उंगली थाम के मेरी तुझे मैं चलना सिखाऊं, कल हाथ पकड़ना मेरा जब मैं बूढ़ा हो जाऊं। ये बात हमेशा याद रखिए। अपने माँ बाप को या जो भी एल्डरली है उनको जितना हो सके खुश रखे, इज्जत दे। इनकी वजह से आज आप हैं। हमेशा याद रखिएगा कि इनकी वजह से आज आप हैं। आप जिस मुकाम पे हैं इन्होंने अपना खून पसीना बहाया, तो आज जब इनको आपकी जरूरत है पीछे मत हटिए। Thank you so much.